हेलो दोस्तों, Pratima GS Academy पे आप सभी का स्वागत है। विश्व भूगोल में तापीय विलोमता पे हम चर्चा करेंगे। तापीय व्युत्क्रमण, तापीय विलोमता। आप लोग लाइक करें, शेयर करें और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें। शुरू करते हैं। तापीय व्युत्क्रमण या तापीय विलोमता। देखिए, तापीय विलोमता की स्थिति क्या होती है? सामान्यतः पाया जाता है कि जब ऊंचाई बढ़ती है तो तापमान गिरता है, लेकिन कई ऐसी दशाएँ होती हैं कि जब तापमान बढ़ता है, ऊंचाई बढ़ती है तो तापमान भी बढ़ता है। ऊंचाई और तापमान दोनों बढ़ते हैं, तो उसी को कहा जाता है तापीय विलोमता या व्युत्क्रमण। वायुमंडल में ऊंचाई की ओर जाते हुए सामान्यतः वायु का ताप घटता है। जैसे क्षोभ मंडल में मैंने बताया था कि जब ऊंचाई बढ़ती है तो प्रत्येक 1000 मीटर पर सिक्स पॉइंट एक हज़ार मीटर पर 6.5 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान गिर जाता है। लेकिन कई ऐसी घटनाएँ होती हैं जो विशेष परिस्थितियों में विशेष परिस्थितियों में ऐसा होता है कि ऊंचाई भी बढ़ती है और तापमान भी बढ़ता है। जैसे कुछ विशेष परिस्थितियों में तापमान घटने के बजाय बढ़ता है और ऐसी दशा जिसमें वायुमंडल के निचले स्तर पर कम तापमान, उसके ऊपर अधिक तापमान और फिर पुनः कम तापमान मिलता हो, उसी को तापमान का व्युत्क्रमण कहा जाता है। जैसे ये सरफेस है, यहाँ से कुछ ऊंचाई पर जब गए तो देखा कि तापमान कम है, एक नॉर्मल टेम्परेचर जो होता है वो यहाँ पाया गया। लेकिन जैसे ही इसको क्रॉस के ऊपर गए फिर देखे कि तापमान काफ़ी बढ़ गया है, तापमान बढ़ चुका है। जबकि होना क्या चाहिए था कि जैसे ऊपर और गए थे तो तापमान गिरना चाहिए था, गिरना चाहिए था, लेकिन जो कि ऐसा नहीं हुआ। हुआ क्या, तापमान बढ़ गया। और फिर जब इसके ऊपर गए तो देखे कि तापमान गिर गया, जबकि बहुत ऊपर जाने के पश्चात आप देखेंगे मध्यमंडल के ऊपर जाने पर तापमान बहुत तेज़ी से बढ़ता है, लेकिन ऐसी परिस्थितियों में तापमान गिर गया। तो ऐसी स्थिति जब बनती है कि जब ये परिस्थिति आएगी, ठंडी मतलब कम तापमान, फिर अत्यधिक तापमान, फिर कम तापमान, तो इसी को कहा जाता है तापीय व्युत्क्रमण या तापीय विलोमता की स्थिति। तापमान के व्युत्क्रमण की स्थिति उसके अनेक स्थानों पर पाई जाती है, जैसे उत्तरी भारत के मैदानों में शीतकाल में रात्रि के समय ऐसी दशा उत्पन्न होती है, जबकि भूपृष्ठ के निकट ठंडी वायु, उसके ऊपर गर्म वायु तथा अत्यधिक ऊंचाई पर पुनः ठंडी वायु पाई जाती है। पेरिस के एफिल टावर एफिल टावर पर भी अर्धरात्रि को तापीय विलोमता पाई जाती है। अच्छा, ऐसी स्थिति होती क्यों है? ऐसी स्थिति कुछ विशेष परिस्थितियों में पाई जाती है जब लंबी रात हो, लंबी रात हो। और यह एक ऐसी परिस्थिति हो कि जहाँ पर तापमान का उतार चढ़ाव देखा जा सके। एक सामान्यता मैंने बताया था, जो सागर होता है, ये सागर है और ये स्थल है। तो जब तापमान पृथ्वी का, पृथ्वी पर सूर्य का प्रकाश आएगा तो ये धीरे धीरे ठंडा हो, धीरे धीरे गर्म होगा और उसके बाद फिर धीरे धीरे ठंडा भी होगा, यानी काफ़ी देर तक ये गर्म रहेगा। ये बहुत तेज़ी से गर्म होगा, तेज़ी से गर्म होगा और फिर बहुत तेज़ी से ठंडा भी होगा, तेज़ी से ठंडा भी होगा। तो ऐसी स्थिति आएगी तब रात्रि जब लंबी होगी तब यहाँ का वायु और इधर का वायु का प्रभाव जो है तापीय विलोमता की स्थिति पैदा करने में सक्षम होता है। दूसरी चीज़, जब लंबी रात होती है तो एक सामान्य रात में क्या होता है कि जब दो बजता है रात के दो बजे तो सबसे कम तापमान होता है, और दिन के चार बजे के बाद तापमान अपना असर दिखाता है। यानी सामान्यतः बारह बजे का जो औसत होता है, ये तो न रात्रि के लिए सही होता है कि अत्यधिक ठंडा हो और ना ही दिन के लिए सही होता है कि अत्यधिक गर्म हो। रात्रि भी दो बजे के बाद ही ज़्यादा ठंडी होती है और दिन भी दो बजे के बाद ही ज़्यादा गर्म होता है। और इसीलिए दूसरा पहर होता है गर्मी का, तब स्थिति अनुकूल नहीं होती है। और यही जब लंबी रात हो जाती है तो ये जो ठंडी होने की स्थिति है, जब लंबी रात होती है तो ये तापीय विलोमता बनाने में सक्षम होता है। तापीय व्युत्क्रमण के लिए जो आवश्यक दशाएँ हैं तो पहला तो है कि दीर्घकालीन रात्रि होनी चाहिए, क्योंकि रात जितनी लंबी होगी, रात जितनी लंबी होगी, तापीय व्युत्क्रमण बनने की संभावना ज़्यादा होगी। तापीय व्युत्क्रमण बनने की संभावना ज़्यादा होगी। शुष्क रात हो, यानी कि उसमें आर्द्रता कम हो, और आर्द्रता कम होगी तब तापीय व्युत्क्रमण बनने की स्थिति ज़्यादा होगी। और या बादल रहित रात हो, मेघ रहित आकाश, यानी अगर आकाश में बादल कम हैं तब ऐसी स्थिति बनेगी। शांत वायु हो और हिमाच्छादित धरातल हो। अब हिमाच्छादित धरातल अगर होगा तो मान लीजिए कि धरातल है, यहाँ पे बर्फ़ है, तो बर्फ़ में ज़्यादा क्या पाया जाता है? गुप्त ऊष्मा पाया जाता है। तो गुप्त ऊष्मा जब निकलेगा तो यहाँ पे तो ठंडी होगी, फिर यहाँ पे जो ऊष्मा ऊपर जाएगा तो ये गर्म हो जाएगा, फिर यहाँ पे ठंडा रहेगा। तो जब ठंडा गर्म फिर ठंडा, तब इसी को कहते हैं तापीय व्युत्क्रमण। यानी आकाश में जितनी प्रकार की व्यवस्थाएँ हैं और तापीय व्युत्क्रमण के लिए जो आवश्यक दशाएँ होनी चाहिए वो इन्हीं पांचों के वजह से होती हैं। ये पांचों एक साथ होने की आवश्यकता नहीं है, हर एक स्थिति अपने आप में तापीय व्युत्क्रमण की स्थिति बनाने में सक्षम है। दीर्घकालिक रात्र होगी तो भी तापीय व्युत्क्रमण बनेगा, शुष्क वायु होगा, मेघ रहित आकाश होगा, शांत वायु होगा और हिमाच्छादित धरातल होगा, तब जाकर के तापीय व्युत्क्रमण हर स्थिति में बनेगा। वायुमंडलीय दाब, वायुमंडलीय दाब की स्थिति कब होती है?
सागर से जहाँ पे सागर की स्थिति, जहाँ पे सागर यानी कि ये सागर की स्थिति है, तो यहाँ के तट तक, जहाँ तक तटवर्ती यहाँ की हवाएँ जाएंगी सागर की, वहाँ तक तो स्थिति सामान्य रहेगी, ना अत्यधिक हाई प्रेशर होगा और ना ही लो प्रेशर होगा, एक नॉर्मल प्रेशर वहाँ पे बना रहेगा। हाई प्रेशर की स्थिति, लो प्रेशर की स्थिति कब बनती है? जहाँ पे तापमान ज़्यादा होगा, तापमान ज़्यादा होगा वहाँ पे लो प्रेशर बनेगा, और जहाँ पे तापमान कम होगा वहाँ पे हाई प्रेशर बनेगा। और जहाँ पे दोनों की स्थिति नॉर्मल होगी वहाँ पे सामान्य तापमान रहेगा, सामान्य प्रेशर रहेगा, मतलब नॉर्मल प्रेशर रहेगा। यानी low pressure belt high pressure belt के बीच की सामान्य स्थिति नॉर्मल प्रेशर बेल्ट होता है। और ये स्थिति कहाँ पे बनती है? जब समुद्र के दूरी हो और तटवर्ती दोनों हवाएं यहाँ से जा रही हैं, यहाँ से आके यहाँ टकरा जा रही हैं, तो यहाँ पे क्या बनेगा? इधर का हो गया आपका नॉर्मल, इधर का हो गया हाई येलो, इधर हो गया हाई येलो, ये हो जाएगा आपका दबाव, दबाव पेटी हो जाएगा। क्योंकि जहाँ पे दोनों फोर्स करने लगेंगे, जैसे ये स्थिति बनती कब है? ये स्थिति बनेगी, जैसे एक सामान्य सी बात है कि जब रात्रि की स्थिति होती है, जैसा कि मैंने पहले बताया कि स्थल जो है जल्दी ठंडा होता है और जल्दी गर्म होगा, तो दिन के समय, दिन के समय स्थल बहुत तेज़ी से गर्म रहता है और ऐसी स्थिति में समुद्र इनके अपेक्षा ठंडा रहता है, क्योंकि ये धीरे-धीरे गर्म होता है, ये तेज़ी से गर्म होगा। और रात्रि के समय ये गर्म रहेगा, ये ठंडा हो जाएगा। तो जहाँ पे ठंडा होगा और जिधर गर्म होगा तो इधर ठंडा हो जाएगा, तो इधर बनेगा हाई प्रेशर बेल्ट, इधर जाएगा लो प्रेशर बेल्ट। तो हवाएं अपनी स्थिति को भरने के लिए किधर भगेंगी? इधर भगेंगी। कब भगेंगी ये? ये भगेंगी रात्रि के समय।
और दिन के समय इधर से हवाएं जाएंगी, क्योंकि high pressure belt low pressure belt के तरफ भागता है अपनी जगह भरने के लिए। और ये जहाँ पर जाएंगी तो जहाँ महसूस होगा इधर का फोर्स, इधर का फोर्स जहाँ भी टकराएगा, चाहे यहाँ टकराएगा तो यहाँ पे आपका वायुदाब महसूस होगा। जैसे कई बार साइकिल चलाए होंगे और साइकिल चला के जाते समय देखें कि हवा विपरीत चल रही है तो ज़्यादा ताकत लगता है, तो जो फोर्स उस समय लगता है और महसूस किया जाता है उसी को कहा जाता है वायुदाब। वायुदाब मतलब कि जो वायु है, हवा जो है, वो क्या दे रही है, दबाव दे रही है, और हवा के दबाव को ही हम कहते हैं वायुदाब। वायुदाब कहा जाता है। यानी कि वायु के प्रभाव से धरातल पर पड़ने वाले दबाव को वायुदाब कहते हैं। किसी भी वायु स्तंभ का दाब उसके भार के बराबर माना जाता है। वायुमंडलीय दाब से तात्पर्य किसी दिए गए स्थान समय पर वहां उपस्थित वायु के स्तंभ के भार से है। वायुदाब को मिलीबार या पास्कल के द्वारा मापा जाता है। मिलीबार के द्वारा वायुदाब को पास्कल के द्वारा या मिलीबार के द्वारा मापा जाता है। अच्छा, सामूहिक रूप से समुद्र तल से औसत वायुमंडलीय दाब, औसत वायुमंडलीय दाब एक हज़ार तेरह पॉइंट दो पाँच मिलीबार या एक हज़ार तेरह पॉइंट दो पाँच किलो पास्कल होता है। ये आपको कई बार आप देखेंगे जब आप ट्रेन से जाते हैं तो स्टेशन पे, जहाँ स्टेशन का नाम लिखा होता है उसी के नीचे लिखा होता है समुद्र तल से ऊंचाई या समुद्र तल से वायुदाबीय दशा, तो आपको ये लिखा हुआ मिल जाएगा, ये लिखा हुआ मिल जाएगा। तो समुद्र तल पर औसत वायुमंडलीय दाब एक हज़ार तेरह पॉइंट दो पाँच मिलीबार या एक हज़ार तेरह पॉइंट दो पाँच किलो पास्कल आंका जाता है।
वायुदाब को प्रभावित करने वाले जो कारक हैं, ऊंचाई, तापमान, वायु प्रवाह, पृथ्वी का घूर्णन और जलवाष्प, ये जो है वायुदाब को प्रभावित करते हैं। अब एक आइसोबार का नाम सुने होंगे, वायुदाब मापी होता है। ये पृथ्वी है, या आप ऐसे समझिए, एक ऐसी वायुदाब रेखा है कि मान लीजिए यहाँ पे वायुदाब है सौ और यहाँ पे सौ है, तो ये जो रेखा आएगी ऐसे जाएगी, और ये मान लीजिए फिर यहाँ पर सौ है तो ये ऐसे आ जाएगी। यानी समान वायुदाब को मिलाने वाली रेखा, समान वायुदाब को मिलाने वाली रेखा समदाब रेखा कहलाती है, यानी आइसोबार कहलाती है। कई बार एग्जाम में पूछा था कि आइसोबार क्या है, तो समान दाब को मिलाने वाली रेखा को आइसोबार रेखा कहा जाता है। अब मान लीजिए कि यहाँ पर, यहाँ पे दाब है अस्सी और फिर यहाँ पे आपके दाब है अस्सी, तो अक्षांश के मान लीजिए यहाँ पे साढ़े छाछठ, यहाँ पे छाछठ डिग्री अक्षांश है और यहाँ पे है तीस डिग्री अक्षांश, लेकिन यहाँ भी अस्सी दाब है, यहाँ भी अस्सी दाब है, और ये मान लीजिए यहाँ पर सत्तर पैंतीस डिग्री पे भी अस्सी दाब है, तो ये रेखा ऐसे जाएगी मिलाने वाली, यानी समान दाब को मिलाने वाली रेखा समदाब रेखा कहलाती है। लेकिन जो दाब है या तापमान होता है या दाब होता है वो स्थिति के साथ बदलता रहता है। जैसे ऊंचाई, ऊंचाई बढ़ने पर वायुदाब प्रभावित कर देता है। भी जहाँ पर एक तरफ हाई प्रेशर बेल्ट है, एक तरफ लो प्रेशर बेल्ट है, तो लो प्रेशर बेल्ट का मतलब ये हुआ कि जहाँ पर टेम्परेचर ज़्यादा होगा, तापमान ज़्यादा होगा। एक ऐसे समझिए कि ये पृथ्वी है, मान लीजिए कि यहाँ पे एक साढ़े तेईस साढ़े तेईस डिग्री पे सामान्यता क्या है कि एक बराबर अगर सामान्य होता तो जहाँ तक सूर्य के प्रकाश पड़ता स्थिति सामान्यता बराबर होती। लेकिन अब यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे एक पहाड़ है। अब पहाड़ के ऊंचाई बढ़ने पे तापमान यहाँ पे हो गया क्या, कम हो गया। यहाँ पे तापमान कम हो गया तो यहाँ पे बन गया हाई प्रेशर बेल्ट। अब यहाँ पे तापमान ज़्यादा है तो यहाँ बनेगा क्या, लो प्रेशर बेल्ट। अब हवाएँ किधर चलेंगी, इधर से इधर को चलेंगी। और जब यहाँ पे हवाएँ आएंगी तो जो दाब, जो समा समदाब यानी जो दाब यहाँ महसूस किया जाएगा वो यहाँ महसूस तो नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे महसूस करने पर और यहाँ पे महसूस करने पे अंतर हो गया, जबकि उसी अक्षांश पे है, तेईस डिग्री अक्षांश पे ये भी है और तेईस डिग्री अक्षांश के बस ये भी है, लेकिन ये पर्वत है ऊपर निकल गया है, ऊंचाई पर बढ़ गया है, तो इसने क्या किया, वायुदाब को प्रभावित कर दिया, यानी कि ऊंचाई बढ़ने पे वायुदाब प्रभावित होगा। तापमान पे भी यही फैक्टर लगेगा, तापमान भी प्रभावित करेगा वायुदाब को। वायु के लिए भी यही प्रवाह होगा, वायु प्रवाह होगा तब भी दिक्कत होगी। और साथ ही साथ पृथ्वी जब घूर्णन करती है, घूर्णन करने के बाद सूर्य का जो तापमान जिधर पड़ेगा वहाँ पर बनेगा लो प्रेशर बेल्ट, और जिधर सूर्य का तापमान नहीं दिखेगा वो बनेगा हाई प्रेशर बेल्ट, और फिर वायुदाब वहाँ प्रभावित होगा। और जलवाष्प, जहाँ पे जलवाष्प ज़्यादा होगा, जलवाष्प अधिक होगा वहाँ पे, और जहाँ पे जलवाष्प कम होगा, कम होगा वहाँ पे दोनों में वायुदाब का अंतर पाया जाएगा, वायुदाब में अंतर होगा। तो इसलिए ये महत्वपूर्ण कारक हैं, ऊंचाई, तापमान, वायु प्रवाह, पृथ्वी का घूर्णन, जलवाष्प वायुदाब को प्रभावित करने वाले प्रमुख कारण हैं। दाब प्रवणता क्या होता है? देखिए, जैसे ताप प्रवणता होता है उसी तरह से दाब प्रवणता भी होता है। और दाब प्रवणता की स्थिति कब होती है? समदाब रेखाओं की परस्पर दूरियां वायुदाब में अंतर की दिशा और उसकी दर को बताती हैं। इसे बैरोमीटर ढाल के नाम से जाना जाता है। यह है क्या? अब देखिए, मान लीजिए कि अब माना कि जैसे एक जो अक्षांश है ये है, ये मान लीजिए साठ अक्षांश है और ये है पैंतालीस अक्षांश, लेकिन बीच में जो और अक्षांश हैं उसमें देखा गया कि एक तापमान यहाँ पर जो दाब है, यहाँ पे दाब हुआ, यहाँ पे दाब है मान लीजिए दस, यहाँ पे दस दाब है, कहाँ पे? छियालीस पर, और यहाँ पर दस दाब है, तो ये एक रेखा बना। अब मान लीजिए कि तुरंत ही ग्यारह बन गए यहाँ पे, तो बहुत पास पास रेखाएं हो गई। लेकिन अगर दस यहाँ पे है और फिर जाके ग्यारह यहाँ पे बनता है पूरे बीस अक्षांश के बाद, तो ये जितनी दूरी लेगा उतने ही स्थिति सामान्य मानी जाएगी। और जितने पास पास होंगे, मान लीजिए दस पे हुआ फिर तुरंत ग्यारह हो गया, फिर तुरंत पंद्रह हो गया, यानी पास पास जो रेखाएं बन जाएंगी तब यहाँ पे दाब प्रवणता बनने की संभावना ज़्यादा होगा, क्योंकि प्रेशर यहाँ बार बार कई दाब पेटियाँ बन रही हैं, कई लाइनें बन रही हैं। तो इसी को कहा जाता है बैरोमीट्रिक ढाल, यानी दोनों के अंतर की स्थिति को, जो दूरियां हैं वायुदाब में अंतर की दिशा और दर को बताती हैं, इसे बैरोमीट्रिक ढाल के नाम से जाना जाता है। पास पास स्थित समदाब रेखाएं आइसोबार तीव्र ढाल प्रवणता को बताती हैं। जिसे मैंने बताया जब पास पास होगा तब ये माना है कि बहुत ही तीव्र गति से जो दाब प्रवणता है बहुत तेज़ी से बन रहा है। और अगर दूरी दूरी पे होगा, रेखाएं दूरी पे होंगी, एक यहाँ पे आया मान लीजिए दस है ग्यारह है, यहाँ पे यहाँ दस है तो यहाँ ग्यारह, इतनी दूरी पे हुआ, कई अक्षांश निकाल दिया, तो यहाँ पे दाब प्रवणता के चांस कम होंगे। लेकिन जहाँ पास पास बनेंगे तो यहाँ पे दाब प्रवणता के चांस ज़्यादा होंगे। अब वायुदाब पेटी, ये एक पृथ्वी है, जीरो डिग्री, अब दस डिग्री नॉर्थ और दस डिग्री साउथ, दस डिग्री नॉर्थ और दस डिग्री साउथ, उसके बाद में तीस डिग्री नॉर्थ, पैंतीस डिग्री नॉर्थ, तीस डिग्री साउथ और पैंतीस डिग्री साउथ। उसके बाद में फिर फिर साठ पैंसठ और उसके ऊपर नब्बे, फिर साठ पैंसठ फिर नब्बे। अब देखिए ये जो कि इक्वेटर पे है, मतलब भूमध्य सागर, भूमध्य रेखा पे है, तो ये जो बेल्ट है ये आपका है लो प्रेशर बेल्ट, ये आपका हो गया low pressure belt, low pressure belt. और ये जो आपका है ये आपका हो गया हाई प्रेशर बेल्ट, और ये भी, ये भी हाई प्रेशर बेल्ट हो गया, और ये फिर हो गया low pressure belt, low pressure belt, low pressure belt. और ये जो है हाई प्रेशर बेल्ट, और ये भी जो है हाई प्रेशर बेल्ट। अब इसको बोलते क्या हैं? इसको बोलते हैं भूमध्य रेखीय निम्न वायुदाब पेटी। इसको इधर लिख देते हैं, भूमध्य रेखीय निम्न वायुदाब पेटी। 10 डिग्री नॉर्थ से 10 डिग्री साउथ के बीच में इसको बोला जाता है भूमध्य रेखीय निम्न दाब पेटी। यहाँ पर एक पॉइंट आप और समझ लीजिए, NCERT में पाँच, पाँच डिग्री नॉर्थ और पाँच डिग्री साउथ इसको बताया गया है कि ये है डोल्ड्रम, डोल्ड्रम। और अन्य बुकों में आपको मिलेंगी 10 डिग्री नॉर्थ से 10 डिग्री साउथ के बीच में डोल्ड्रम, डोल्ड्रम पेटी। तो दोनों मान करके चलना है। सामान्यतः 10 वाला ही एग्जाम में पूछा जाता है, लेकिन 5 में भी अगर आ जाता है तो उसको सही माना जाएगा, दोनों नहीं देगा, 10 डिग्री देगा या 5 देगा, एक देगा डोल्ड्रम में, दोनों कभी आज तक नहीं आया है। ज़्यादातर पूछा गया है तो 10 डिग्री नॉर्थ साउथ पूछा गया है, और पीटी में एक बार 5 पूछा गया था कि 5 डिग्री नॉर्थ साउथ के बीच के पेटी को क्या बोला जाता है, यानी साफ साफ बोला जाता है कि शांत पेटी को क्या बोला जाता है, शांत पेटी को क्या बोला जाता है। तो शांत पेटी को डोल्ड्रम बोलते हैं। और ये जो है इसी के बीच में होता है, इसे पाँच पाँच से यहाँ पे, और नहीं तो पूरा ले लेगा। ये शांत पेटी होता क्यों है? ये शांत पेटी इसलिए होता है कि हवाएं किधर चलेंगी, यहाँ पे क्या है कि ये है लो प्रेशर बेल्ट, ये है हाई प्रेशर बेल्ट, तो हवाएं ऐसे चलती हैं। ये दिशा कौन सा है? ये उत्तर पश्चिम हुआ, ये उत्तर पश्चिम हुआ। और यहाँ की जो ये हाई प्रेशर है, ये लो प्रेशर है, तो हवाएं किधर आएंगी? इधर आएंगी, इस तरह की। तो ये क्या हुआ? ये दक्षिण पश्चिम हुआ। यानी यहाँ पे हवाएं जो भूमध्य रेखीय निम्न दाब की पेटी हैं, यहाँ पे लो प्रेशर बेल्ट है, निम्न वायु दाब है, यहाँ पे हाई प्रेशर बेल्ट है, यहाँ इतना ज़्यादा दबाव है कि यहाँ से लोग, जैसे भीड़ है, मान लीजिए भीड़ है और यहाँ पे एक दो लोग खड़े हैं, तो ये भीड़ सोचेगी कि भाग के मैं इधर चला जाऊँ ताकि मैं सुकून में हो जाऊँ, भीड़ इधर भगेगी। तो यहाँ हाई प्रेशर बेल्ट है, high pressure belt low pressure belt की तरफ भगेगी और यहाँ पे आएगी। लेकिन यहाँ होता क्या है, यहाँ जैसे आएगी तो क्या यहाँ मिल जाएगी? नहीं मिलेगी। यहाँ पे आएगी बस ये ऊपर उठ जाएगी, यहाँ पे पहुँचेगी बस ऊपर उठ जाएगी, यहाँ से आएगी ऊपर उठ जाएगी, ऊपर उठ करके जाएंगे बस संवहनीय ऊपर एक बादल बनाएंगे। जैसे यहाँ से आए ऊपर उठ गया, यहाँ से आया ऊपर उठ गया। अब ये इक्वेटर का है, ये, ये वाला क्षेत्र, जो ये वाला क्षेत्र है, ये, ये वाला है, ऊपर उठ करके यहाँ पे अब ये लोग क्या किया, बादल बनाए, फिर यहाँ पे बारिश कर दिए, यहाँ पे बारिश कर दिए। तो ये प्रतिदिन यहाँ पे होता है और यही वजह है कि यहाँ पे हलचल वायुदाब का नहीं हो पाता है, इसीलिए इस बेल्ट को डोल्ड्रम के नाम से जाना जाता है। इसे डोल्ड्रम डोल्ड्रम पेटी के नाम से जाना जाता है या शांत पेटी के नाम से जाना जाता है। अब यहाँ पे ये स्थिति तो हुआ, इसी को कहते हैं संवहनीय वर्षा। यानी जब ऐसा प्रश्न आए कि भूमध्य रेखा पे संवहनीय वर्षा प्रतिदिन होती हैं तो यही यही संवहनीय है, हवा आएगी ऊपर उठ जाएगी और उठ के नहीं यहीं पे क्या करते हैं, अब इसको मैं थोड़ा इधर मिटा देता हूँ, उधर लिखा ही है, ये हवाएं उठेंगी तो यहाँ पे जब ये ऐसे ऐसे, तो यहाँ पे क्या होगा कि एक कोशिका फिर नीचे उतरेंगी, ये यहाँ पे, फिर यहाँ पे उठेंगी, फिर यहाँ पे, फिर यहाँ आएंगी तो यहाँ के अपेक्षा यहाँ पे हाई प्रेशर हो जाएगा, अब यहाँ हाई प्रेशर के अपेक्षा फिर यहाँ पे लो प्रेशर हो जाएगा यहाँ पे, यानी यहाँ कोशिका बन जाएगा, कोशिका बन जाएगा, चक्र बन जाएगा, फेरिल चक्र, यहाँ पे चक्र बन जाएगा। अब यहाँ की हवाएं, ये तो हो गया आपका कहाँ पे, भूमध्य रेखीय निम्न दाब वायु पेटी, और यह हो गया आपका उपोष्ण उच्च वायुदाब पेटी, ये भी वही है, उपोष्ण उच्च वायु दाब पेटी। ठीक, देखिए 30 से 35, 30 से 35 नॉर्थ एंड साउथ, ये क्या हो गया, उपोष्ण उच्च दाब पेटी, उपोष्ण उच्च दाब पेटी, यानी यहाँ पे लो प्रेशर बेल्ट था, यहाँ पे हाई प्रेशर बेल्ट हुआ। ठीक, अब यहाँ पे हाई प्रेशर बेल्ट है, इधर भगा, फिर लो प्रेशर बेल्ट, इसको कहते हैं उपध्रुवीय, उपध्रुवीय निम्न वायुदाब पेटी, उपध्रुवीय निम्न वायु दाब पेटी, ये सेम वही है, उप ध्रुवीय निम्न वायु दाब पेटी, ये ये वाला है, देखिएगा 60 से पैंसठ के बीच वाला। अब यहाँ क्या होगा, अब यहाँ पे इसको आप समझ लीजिए कि ये ये वाला है। अब यहाँ से हवाएं इधर चलेंगी, किधर, उत्तर पूर्व की तरफ, और इधर दक्षिण पश्चिम, दक्षिण पश्चिम की तरफ।
ठीक, यानी कि यहाँ भी हाई प्रेशर बेल्ट है, यहाँ लो प्रेशर बेल्ट। तो हाई प्रेशर बेल्ट से लो प्रेशर बेल्ट के तरफ हवाएं जाएंगी। तो इधर उपोष्ण उच्च दाब पेटी से भूमध्य रेखीय निम्न दाब पेटी की तरफ जब हवाएं चलती हैं तो उत्तर में, उत्तर में उत्तर से दक्षिण पश्चिम चलती हैं और दक्षिण में दक्षिण से उत्तर पूर्व चलती हैं। लेकिन यहीं पर उपोष्ण उच्च दाब पेटी से उपध्रुवीय निम्न दाब पेटी की ओर जब हवाएं चलती हैं तब दक्षिण पश्चिम उत्तर में उत्तरी भूमध्य सागर उत्तरी गोलार्ध में दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर और उत्तर पश्चिम से दक्षिण पश्चिम दक्षिण पूर्व की ओर चलती हैं। कंडीशन बदल जाता है। अब यहाँ पे क्या होगा, सबसे ऊपर जो है ये है ध्रुवीय उच्च दाब पेटी, ध्रुवीय उच्च दाब पेटी, यहाँ भी ध्रुवीय उच्च दाब पेटी। तो अब यहाँ पे क्या होगा भाई, यहाँ प्रेशर है, यहाँ प्रेशर है, तो यहाँ भी सेम यहाँ की कंडीशन यहाँ लागू होगी। अब यहाँ पे आपसे एक प्रश्न ये पूछा जाएगा कि पृथ्वी पर कितने प्रकार की पेटियां पाई जाती हैं? तो पेटियां, वायु दाब पेटियां चार प्रकार की होती हैं। पृथ्वी पे पृथ्वी पे वायु दाब पेटियां चार होती हैं, चार प्रकार की। चार प्रकार की में कौन कौन सी? एक तो हो गया आपका भूमध्य रेखीय, दूसरा हो गया उपोष्ण उच्च दाब पेटी, भूमध्य रेखीय, उपोष्ण उच्च दाब पेटी, फिर उपध्रुवीय निम्न दाब पेटी, फिर ध्रुवीय उच्च दाब पेटी। तो एक, दो, तीन और चार ये हुआ। लेकिन पेटियां बनती कितनी हैं? तो बनती सात हैं। प्रकार पूछा जाएगा तो चार प्रकार की हैं, लेकिन कितनी पेटियां हैं? तो सात पेटियां हैं। कैसे? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। यानी वायुदाब पेटियां सात होती हैं, लेकिन वायुदाब पेटियों के प्रकार चार होते हैं। ये आपको ध्यान में रखना है। भूमध्य रेखीय निम्न वायुदाब पेटी। अब जैसा कि मैंने बताया अभी, जीरो डिग्री, फिर दस इधर नॉर्थ और दस साउथ, दोनों गोलार्धों में इस पेटी को पाया जाता है, देखा जा सकता है। दस डिग्री नॉर्थ से दस डिग्री दक्षिणी अक्षांशों के मध्य यानी दोनों गोलार्धों में पाई जाती है। यहाँ सूर्य की किरणों के लंबवत पड़ने के कारण उच्च तापमान पाया जाता है। कारण अगर पूछा जाए तो क्यों ऐसा होता है कि उच्च तापमान या निम्न वायुदाब बन, बनता है? देखिए, जहाँ पे तापमान हाई होगा, तापमान ज़्यादा होगा, वहाँ पर दाब, वायुदाब कम होगा। जहाँ पे तापमान कम होगा वहाँ वायुदाब ज़्यादा होगा। तो ध्यान रखिएगा। यानी कि कारण, कारण ये कि सूर्य की किरणें लंबवत पड़ती हैं। ये सूर्य है मान लीजिए, तो इसकी सीधे यहीं पे पड़ेंगी। कर्क मकर रेखा के बीच में सूर्य की किरणें पूरे वर्ष रहती हैं, साल भर, और फिर इधर आती हैं जब मकर दक्षिणायन होता है सूर्य, तब तिरछा इधर जाएगा दक्षिणी गोलार्ध में, और जब उत्तरायण होगा तब तिरछा जाएगा उत्तरी गो, उत्तरी गोलार्ध में। यानी कि यहाँ पे निम्न वायुदाब बनेगा। यहाँ वाष्पन की दर अत्यधिक होने के कारण यहाँ पे वाष्प, वाष्पन यानी वेपरेशन ज़्यादा होता है, वाष्प ज़्यादा यहाँ से निकलता है, वाष्पोत्सर्जन ज़्यादा होता है, होने के कारण वायु का घनत्व कम होता है। फलस्वरूप वायु संचरण की गति से अत्यधिक धीमी होती है और वातावरण अत्यंत शांत रहता है, और इसीलिए इसे शांत पेटी या डोल्ड्रम के नाम से जाना जाता है। जैसा कि मैंने अभी बताया था कि ये बेल्ट शांत होता है, इसीलिए इसको शांत पेटी या डोल्ड्रम के नाम से जाना जाता है। अगला है उपोष्ण उच्च दाब। जैसा कि आपने देखा यहाँ पे कि यहाँ पर क्या हो गया, हाई प्रेशर बेल्ट। अब हाई प्रेशर बेल्ट, ये पेटी कर्क रेखा और मकर रेखा से क्रमशः लगभग 25 से 35 डिग्री के मध्य उत्तरी और दक्षिणी दोनों गोलार्ध में पाया जाता है। यहाँ भी और यहाँ भी दोनों तरफ पाया जाता है। इसे अश्व अक्षांश के नाम से जानते हैं। देखिए, ये जो आपका पेटी है इसे अश्व अक्षांश के नाम से जाना जाता है। ये अश्व अक्षांश क्या होता है? पहले क्या होता था, पहले जब व्यापार होता था तब व्यापारी जो पानी के जहाज लेकर जाते थे या नाव कह लीजिए। तब बीच में जब पहुँचते थे, कहाँ पे बीच में, यानी जब 30 से 35 डिग्री अक्षांश के मध्य बीच में समुद्र में पहुँचते थे, तो कई बार ऐसा होता था कि समुद्र एकदम से कोई हलचल नहीं करता था। और ध्यान रहे कि जब तक हलचल नहीं होगा नाव आगे नहीं बढ़ेगी। तब इस नाव पे घोड़े के व्यापारी होते थे जो, वो कुछ अच्छे व्याप, जैसे मान लीजिए अगर 100 उनको 100 घोड़ा ले जाना है और तो एक नाव में कम से कम 150 घोड़े के ले जाने की व्यवस्था होती थी। उसमें 100 अच्छे घोड़े ले जाते थे जो वहाँ पर क्या होता बेच देंगे। बेचने के लिए 50 खच्चर ले जाते थे, खच्चर। तो जब इधर से जाते थे तब 25 पहले फेंक देते थे, 25 घोड़ों को जो खच्चर होते थे उनको फेंक देते थे, तो वहाँ हलचल होता था, तो उससे नाव आगे बढ़ जाती थी। इसीलिए अश्व अक्षांश कहा जाता है इसे। और फिर जब वापस होते थे तो 25 फिर फेंक देते थे, तब चले आते थे। यानी हलचल पैदा करने के लिए कुछ खराब घोड़ों को फेंक दिया जाता था और इसीलिए इस अक्षांश को अश्व अक्षांश के नाम से भी जाना जाता है। उपध्रुवीय निम्न दाब पेटी, ये वायुदाब पेटियां 45 डिग्री उत्तरी और दक्षिणी अक्षांशों तथा आर्कटिक एवं अंटार्कटिक वृत्तों के मध्य पाई जाती हैं। अब यहाँ पे अंटार्कटिक वृत्त और आर-, आर्कटिक वृत्त क्या होता है? जब आप साढ़े छाछठ डिग्री और 45 डिग्री के मध्य का भाग देखेंगे तब आपको एक वृत्त दिखेगा दोनों तरफ, आर्कटिक और अंटार्कटिक, तो उसी के मध्य में पाया जाता है। 45 डिग्री से लेकर के साढ़े छाछठ के मध्य का जो भाग है उसे उपध्रुवीय निम्न दाब पेटी के नाम से जानते हैं। इसकी जो विशेषता है, वेरी इंपॉर्टेंट लाइन है ये, उपोष्ण एवं ध्रुवीय क्षेत्रों में आने वाली पवनों के तापमान में अत्यधिक अंतर होने के कारण इन क्षेत्र में निम्न वायुदाब का निर्माण होता है। यहाँ पे चक्रवाती तूफान उत्पन्न होते हैं। यानी चक्रवाती तूफान कहाँ उत्पन्न होते हैं? उपध्रुवीय निम्न दाब पेटी में। और अंतिम पेटी है ध्रुवीय उच्च दाब पेटी। ये वायुदाब साढ़े छाछठ डिग्री नॉर्थ एंड साउथ के मध्य पाए जाते हैं और ध्रुवों के मध्य स्थित होते हैं। उच्च वायुदाब का निर्माण होता है और इनकी जो हवाएँ हैं, इनकी जो हवाएँ हैं तो ये क्या है, ध्रुव से उपध्रुवीय निम्न दाब पेटी, ये उपध्रुवीय निम्न दाब पेटी जो है हवाएं इधर ही चलती हैं ऐसे, यानी कि ध्रुव से उपध्रुवीय निम्न दाब पेटी की ओर इनकी हवाएं चलती हैं। तो दोस्तों मैं अपने क्लास को यहीं पे समाप्त करता हूं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।